हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. Friends, finally आपका इंतजार खत्म हो चुका है। जो छात्र महाराष्ट्र स्टेट से बिलोंग करते थे, मोपअप राउंड का इंतजार कर रहे थे, तो फाइनली उनका महाराष्ट्र स्टेट का मोपअप राउंड का ऑफिशियल शेड्यूल रिलीज़ कर दिया गया है। और ये शेड्यूल जो है आज रात में रिलीज़ किया गया था फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर बात करें एलिजिबल कैंडिडेट की, क्योंकि छात्र मुझे काफ़ी कमेंट्स कर रहे थे कि सर कौन-कौन एलिजिबल रहेगा मोपअप राउंड के लिए। तो यहाँ पर भी बता दिया गया है इस नोटिस में कि कौन-कौन स्टूडेंट्स मोपअप राउंड के लिए एलिजिबल रहेगा, कौन नहीं रहेगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नोटिस में ये भी बताया गया है कि अगर आप सीट को छोड़ते हैं तो आपको 10 लाख रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स देखना होगा कि जो सीट छोड़ना है, इसमें बोला गया था कि आपको लास्ट राउंड का अगर आप सीट छोड़ देते हैं तो आपको 10 लाख रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। और किस कंडीशन में आपको जुर्माना नहीं देना पड़ेगा वो भी इस वीडियो में बताऊंगा मैं आपको, क्योंकि इस नोटिस में बताया गया है। उसके बाद यहाँ पर मैट्रिक्स, सीट मैट्रिक्स आपका जो रिलीज़ किया जाएगा वो 21 दिसंबर को किया जाएगा। Selection list आपका 21 दिसंबर को आएगा और कॉलेज में रिपोर्ट करने का लास्ट डेट, रिपोर्टिंग डेट जो है 25 दिसंबर रखा गया है। तो चलिएगा फ्रेंड, टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दें, जिससे सभी स्टूडेंट्स को पता चल सके। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि अगर आप हर अपडेट जानना चाहते हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है, government of Maharashtra state common entrance test cell. ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, 19 दिसंबर को रिलीज़ किया गया था। आज है 20 दिसंबर सुबह अभी 7 बजा है और ये नोटिफिकेशन में फ्रेंड्स रात में रिलीज़ किया गया था, ठीक है। और notice number 9 NEET UG 2020 schedule for mop up round 1 round of MBBS BDS। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा, इसमें बोला गया है आगे, यहाँ पर देखिएगा इसमें बोला गया है शेड्यूल भी आपको मैं बताऊंगा, पूरा नोटिस मैं आपको पढ़कर बताऊंगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए नोटिस है। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बताया गया है कि the direct, directorate general of health service New Delhi vide letter in reference number 1 date 30 October 2020 declared cut off date of MBBS course for academic year 2020-21 as 31 December 2020। The Dental Counselling of India New Delhi vide letter in reference number 2 dated 10/12/2020 declared cut off BDS course in academic 2020-21 15 January 2021. The vacancy of MBBS BDS course after last date of joining and second round, second round का जो डेट था 18 दिसंबर था रिपोर्टिंग करने का शाम 5 बजे तक, will be filled the commissioner and competent authority as per schedule prescribed by DGHS DCI respectively. The admission process for MBBS BDS course will be continue as per schedule given below. उसका शेड्यूल को देख लीजिएगा, टेबल नंबर 1 यहाँ दिया है कि schedule for mop up round 1 for MBBS BDS course. यहाँ पर देखिएगा आपका जो publication of vacancy for MBBS round 1 उसके बाद आपका जो मोपअप राउंड का वैकेंसी शेड्यूल रिलीज किया जाएगा वो आपका 21 दिसंबर दोपहर 12 बजे तक कर दिया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आता है कि publication of selection list for mop up round one. Mop up round का जो selection list आपका रिलीज किया जाएगा वो 21 दिसंबर को किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर बोला गया है कि मोपअप राउंड ज्वाइनिंग, यानी कि मोपअप राउंड में जिन छात्रों का selection list आएगा वो ज्वाइनिंग करने का उनका लास्ट डेट जो होगा वो 22 दिसंबर से 25 दिसंबर इसका लास्ट डेट रहने वाला है। उसके बाद स्टेटस रिटेशन फॉर्म आपको भर के देना होता है। जब आप स्टेट लेवल पर जाते हैं, ऑल इंडिया कोटा लेवल से जाते हैं, तो एडमिशन के टाइम आपको एक स्टेटस रिटेशन फॉर्म देना होता है, वो भी आप 25 दिसंबर तक दे सकते हैं। यानी कि आप 22 दिसंबर को कॉलेज जाएंगे एडमिशन लेने के लिए, 22 से 25 दिसंबर, तो जब भी आप एडमिशन लेने जाएं तो उस टाइम अपना रिटेशन फॉर्म दे सकते हैं भर करके, ठीक है। तो ये आपका ऑफिशियल शेड्यूल है मोपअप राउंड का। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा schedule for mop up round second and third. इसके बाद यहाँ बोला गया है कि आपको जो मोपअप राउंड सेकंड होगा और थर्ड, क्योंकि ये जो आपका फर्स्ट राउंड रहेगा मोपअप का, इसके बाद सेकंड और थर्ड राउंड आपका करवाया जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज के लिए और, अ, institutional level for private, private college के लिए इंस्टीट्यूट लेवल पर करवाया जाएगा। Will be published in due course as per rule number 12 in information voucher of NEET UG 2020। The prescribed last date of cancel and admission of medical course is 25 दिसंबर 2020। उसके बाद देखिए यहाँ पर बोला गया है फर्स्ट में for MBBS course, all the candidates who have joined to MBBS course admitted by state common entrance test cell Maharashtra state Mumbai and pursuing the course should note that if she he wishes to resign the course, cancel the admission, can resign, cancel और बिफोर 25 दिसंबर 2020। यहाँ पर बोला गया है कि कैंडिडेट जो है एमबीबीएस में अगर ज्वाइन कर चुके हैं सीट को, अगर वो रिजाइन देना चाहते हैं, सीट को कैंसिल करना चाहते हैं, ठीक है, तो 25 दिसंबर 2020 से पहले अपनी सीट को रिजाइन कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ बोला गया है can resign cancel on before 25 दिसंबर 2020। आपने फर्स्ट या सेकंड राउंड में कॉलेज ले लिया है और एडमिशन भी ले लिया है, आप उस सीट को छोड़ना चाहते हैं तो 25 दिसंबर 2020 से पहले उस सीट को रिजाइन या कैंसिल कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा नोट में क्या बोला गया है कि if a candidate cancel his her admission after this date she he has to pay penalty as per rule 14.3। अगर आप सीट को रिजाइन करते हैं तो आपको कुछ पेनाल्टी देनी पड़ेगी, जैसा कि मैंने शुरू में ही आपको वीडियो के माध्यम बताया था थंबनेल पर। Penalty for lapse of seat MBBS course. देखिए यहाँ पर बोला गया है कि any candidate responsible for lapse of MBBS seat will be will have to pay non refundable a penalty of R S ten lakh रुपये ओनली।
देखिए यहाँ पर बोला गया है कि अगर आप सीट को छोड़ते हैं, ठीक है, जो कि नॉन रिफंडेबल पेनाल्टी है, ठीक है, जो आपकी रिफंड नहीं की जाती है, लाइक सिक्योरिटी फीस जिसे हम बोलते हैं, वो दस रुपये दस लाख रुपए का यहाँ पर पेनाल्टी बताया गया है। This penalty is applicable to all those candidates who do not join during last round of cancel a seat after last round of admission. यहाँ बोला गया है कि एडमिशन के बाद अगर आप एडमिशन लेने के बाद अगर आप सीट को जो है छोड़ना चाहते हैं तो आप दस लाख रुपए का जुर्माना देंगे यहाँ पर, और ये आपके लिए पेनाल्टी है, ये सभी एप्लीकेबल कैंडिडेटों पर लागू की जाएगी। उसके बाद बोला गया है कि this penalty is also applicable to any candidates resigning a seat after cut off date for MBBS course और also fail to complete the course irrespective of admission quota of candidates. ठीक है, तो यहाँ बोला गया है कि ये जो रूल रहेगा, ठीक है, ये पेनाल्टी सभी को देना है, कोई भी कैंडिडेट्स हो अगर रिजाइन करता है, ठीक है, कट ऑफ के बाद, ठीक है, कट ऑफ के बाद एमबीबीएस कोर्स कट ऑफ के बाद रिजाइन करता है तो सभी को पेनाल्टी ये देनी पड़ेगी, ये सभी के लिए यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद बोला गया है कि if a candidate is upgraded during, अब यहाँ बोला गया है कि किन कैंडिडेटों को सीट छोड़ते हैं तो दस लाख रुपए नहीं देना होगा। If a candidate is upgraded during any mop up round from private to government college for MBBS, then there will be no penalty clause applicable to him her for registration cancellation of seat. उसके बाद देखिए यहाँ बोला गया है कि अगर कोई कैंडिडेट्स मोपअप राउंड में जो है कोई कैंडिडेट ने अपना सीट अपग्रेडिंग में डाल दिया हो, ठीक है, तो अपग्रेडिंग में डालने के बाद मोपअप राउंड के बाद उनको जो है अपग्रेड हो जाता है, प्राइवेट से गवर्नमेंट कॉलेज उनको मिल जाता है, तो उनके लिए कोई भी पेनाल्टी नहीं है, जैसा कि यहाँ पर बताया गया है। उनका सीट को छोड़ सकते हैं अगर आपने अपग्रेडिंग में डाला है तब, ऐसे में आपको कोई भी पेनाल्टी नहीं देनी होगी, आपका सीट ऑटोमेटिकली ही जो अपग्रेड होने के बाद मिला है वो मिल जाएगा। लेकिन ध्यान रहे कंडीशन ये है कि प्राइवेट से गवर्नमेंट कॉलेज होना चाहिए, तब पेनाल्टी नहीं देनी होगी फॉर एमबीबीएस। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आगे बोला गया है कि the vacancy created due to his resignation cancellation at private medical dental college can be filled by waiting list candidates during institutional level round after taking permission of state state cell. ठीक है, तो यहाँ पर ये कंडीशन दी गई है आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन वगैरह के लिए कैंसिलेशन के लिए क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आपको वेटिंग लिस्ट का स्टूडेंट्स को इंतजार करना होगा, जो कि इंस्टीट्यूट लेवल पर आपका राउंड होता है, जो कि प्राइवेट कॉलेज पर करवाया जाता है। तो यहाँ पर ये साफ बोल दिया गया है कि अगर कोई कैंडिडेट सीट को छोड़ता है तो दस लाख रुपए का उसको पेनाल्टी देना होगा। ठीक है, ये पेनाल्टी आप सभी छात्रों के लिए भरना होगा अगर आप सीट को रिजाइन करते हैं तब। उसके बाद the cut off date for B D S Is 15 January 2020 hence separate notice for mop up round second and institution level round two will be published in due course. ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन था फ्रेंड्स, और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, Telegram पर अपलोड कर दूंगा, वहां से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और कोई दिक्कत परेशानी हो आपको इसको लेकर तो कमेंट पर पूछ लीजिएगा। और यहाँ पर मैं रजिस्ट्रेशन की बात कहूँ, जिन छात्रों ने फर्स्ट और सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो न्यू रजिस्ट्रेशन अपना कर सकता है मोपअप राउंड में। और जिन छात्रों ने फर्स्ट सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन कर दिया है वो नया रजिस्ट्रेशन ना करें, वही लॉगिन करके अपनी न्यू फ्रेश चॉइस फिलिंग कर दें। उसके बाद अगर आपको फर्स्ट और सेकंड राउंड में सीट नहीं मिली है तो आपको कोई फीस नहीं देनी है, क्योंकि फ्रेंड्स फर्स्ट सेकंड राउंड में सीट ना मिलने के बाद अगर आपको कॉलेज नहीं मिलता है तो मोपअप राउंड में वही रजिस्ट्रेशन वही फीस आपकी वर्क करती है, आपको कोई दोबारा फीस नहीं देनी होगी। इसके अलावा और कोई क्यूरी हो आपकी तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, नहीं तो कमेंट कर दूंगा आपके लिए।